हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि पीछे कुछ टाइम से आप किसी चीज़ को लेकर बड़े परेशान हो रहे थे, एक कंफ्यूजन थी, बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे थे, आपको ऐसे लग रहा था कि बड़ी लिमिटेशंस हैं, बड़ी रिस्ट्रिक्शंस हैं और कहीं अगस्त स्टार्टिंग में इन्हीं एनर्जीज से आप खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए हैप्पी डेज अहेड का कार्ड कहता है कि एक हैप्पीनेस, एक जॉय इन जनरल आप अपनी लाइफ में या फिर इस Relationship में चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे स्नीकी का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं, कुछ चीज़ें आपको you know mid August में भी क्लियर नहीं हो रही हैं। अब देखिए ये सब के लिए डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए स्नीकी का कार्ड कहता है या तो Partner को लेकर कोई डाउट हो रहा है या फिर Relationship को लेकर कोई डाउट हो रहा है, कोई चीज़ है जो आपको नहीं समझ में आ रही है, आप क्लैरिटी चाह रहे हैं लेकिन फिर भी क्लियर नहीं हो पा रहे हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी एम्परर रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक फ्रस्ट्रेशन, एक गुस्सा आपको हो रहा है, या तो पीछे आप बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे थे और मिड अगस्त में आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, या फिर इन्हीं चीज़ों को सॉर्ट आउट करने के लिए आप ओवर एक्शन, ओवर इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, थोड़े से एग्रेसिव भी अपनी एनर्जीज में मिड अगस्त में आप हो सकते हैं, लेकिन कहीं एंड अगस्त तक आप थोड़ा सा या फिर काफ़ी विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, एक बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि भाई कोई फ़ायदा नहीं है एक्शन इनिशिएटिव्स लेने के। अब देखिए जो चीज़ मेरे माइंड में आ रही है मैं कह रही हूँ, सबके लिए different you know situation circumstances होंगे, लेकिन एम्परर रिवर्स के बाद हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहीं इन्हीं एनर्जीज को डिपिक्ट करता है कि आपको ऐसा लग सकता है कि भाई समझदारी से काम लो, विजडम से काम लो, और बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व मत हो, बहुत ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स ना लें। और थोड़ा सा फिर से कहूँगी या फिर काफ़ी आप विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, या तो आप अपनी कोई बात Partner से छुपाते हुए दिख रहे हैं, या फिर आपको ऐसी फीलिंग हो सकती है कि Partner आपसे कोई बात छुपा रहे हैं। और यहाँ पर डीपर लेवल के लिए ब्लॉक ड्यू का कार्ड कहता है या तो आप अपने Partner को ब्लॉक करना चाहते हैं। अब देखिए, ज़रूरी नहीं होता कि सोशल मीडिया पे ब्लॉक किया तभी ब्लॉक होगा, कभी-कभी हम मेंटली इमोशनली किसी को ब्लॉक करते हैं, यानी कि you know हम बात कर रहे हैं लेकिन एक डिस्कनेक्ट इमोशनल लेवल पे, मेंटल लेवल पे महसूस कर रहे होते हैं, और कभी-कभी हम फिजिकल लेवल पे ब्लॉक कर देते हैं, यानी कि उनसे बातचीत करना बंद कर देते हैं, या फिर कुछ लोग तो literally you know social media पे ब्लॉक करते हैं। तो किसी भी तरीके का एक ब्लॉक्ड एनर्जीज आपकी तरफ से या Partner की तरफ से रहती हुई दिख रही हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए, आपके Partner के लिए यहाँ पे three, three of swords reverse का कार्ड है। तो किसी चीज़ को लेकर बहुत हर्ट आपके Partner होते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक पेन, एक तकलीफ भी वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड कहीं देखिए इसी वजह से या अदरवाइज भी काफ़ी कंफ्यूज रहते हुए दिख रहे हैं, एक डिवाइन गाइडेंस चाहते हुए दिख रहे हैं, या फिर हो सकता है लिटरली किसी से गाइडेंस ले रहे हैं। तो देखिए, आपके लिए यहाँ पे स्नीकी का कार्ड भी कहीं एक डाउटफुल सी एनर्जीज की बात करता है। आपके Partner के लिए थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी कहीं हर्ट पेन की बात करता है। तो डेफिनेटली अगस्त मंथ में छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं। और अगर हम अगस्त मंथ की एनर्जीज देखें तो यहाँ पे कॉट का कार्ड कहता है कि you know कुछ अगेन इश्यूज रह रहे हैं। कॉट के लिटरल मीनिंग को देखें तो पकड़ने की बात करता है, और पकड़ना कोई भी चीज़ हो सकती है। झूठ बोलते हुए आपने अपने Partner को पकड़ा या Partner ने आपको पकड़ा, या फिर किसी भी तरीके की चीटिंग। मैंने हमेशा कहा है कि चीटिंग कोई थर्ड पार्टी ही नहीं होती है। जब Partner के साथ हम ट्रांसपेरेंट नहीं होते हैं या Partner हमारे साथ ट्रांसपेरेंट नहीं है, झूठ बोल रहे हैं, जैसे मैंने अभी आपको कहा, या you know उतना टाइम एंड एनर्जी नहीं दे रहे हैं Relationship को जितना हमें देना चाहिए, ये भी चीटिंग होती है। और थर्ड पार्टी तो होती ही होती चीटिंग है। तो अब देखिए, किसी भी तरीके की चीटिंग या झूठ बोलते हुए या तो आपने Partner को पकड़ा या Partner ने आपको पकड़ा, ये अगस्त मंथ की एनर्जीज में है। और हो सकता है कि इसीलिए आपको थोड़ा सा डाउट हो रहा है और इसीलिए आपके Partner भी हर्ट महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, ज़रूरी नहीं है कि you know आपकी तरफ से चीटिंग रही या आपने झूठ बोला इसलिए Partner हर्ट हो रहे हैं। कितनी बारी हमें अपनी गलती का एहसास होता है जब हम भी किसी के साथ गलत करते हैं, तो कुछ के लिए हो सकता है Aries कि आपकी तरफ से कुछ इश्यूज मसला रहा और you know partner इस चीज़ को लेकर हर्ट हो रहे हैं, या Partner की तरफ से इश्यूज मसले रहे, यानी कि किसी भी लेवल पे चीटिंग रही और उनको अपनी गलती का एहसास हो रहा है, वो बहुत हर्ट हो रहे हैं।
और कहीं बहुत एक कंफ्यूजन भी महसूस करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे कंफ्यूज का कार्ड कहता है, डिवाइन गाइडेंस का कार्ड कहता है कि वो गाइडेंस, काउंसलिंग किसी से लेना चाह रहे हैं या यूनिवर्स से ही एक गाइडेंस लेना चाह रहे हैं। और यहाँ पे ड्रिंक्स का कार्ड कहता है वो ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर सब Aries के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं ज़्यादा सोशलाइज करने के। कभी-कभी हम अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, अपने माइंड को थोड़ा सा जो भी चीज़ हमें परेशान कर रही है उससे हटाने के लिए भी ज़्यादा सोशलाइज करते हैं, ड्रिंक करते हैं या फिर पार्टी करते हैं, ईटिंग ड्रिंकिंग करते हैं। तो ये भी एक रीज़न हो सकता है या फिर you know कोई भी और रीज़न हो सकता है। बट डेफिनेटली आपके Partner ज़्यादा ईटिंग ड्रिंकिंग करते हुए या फिर सोशलाइज करते हुए दिख रहे हैं। और सरफेस लेवल के लिए यहाँ पर थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि वो भी कहीं उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं और किसी लेवल पे आपका इंतज़ार करते हुए दिख रहे हैं, आपकी तरफ से एक एक्शन इनिशिएटिव का इंतज़ार करते हुए दिख रहे हैं। और एंड अगस्त के लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि उनको काफ़ी एक फ्रस्ट्रेशन आ सकती है, गुस्सा आ सकता है, काफ़ी एग्रेसिव हो सकते हैं। तो देखिए अगर आप लोगों की एनर्जीज मैं कंपेयर करूं, आप मिड अगस्त में एग्रेसिव हो रहे हैं, एक you know या तो ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं या फिर विड्रॉ कर रहे हैं। और एंड अगस्त में जब आप विड्रॉ कर रहे हैं तो आपके Partner कहीं एक्टिव होते हुए दिख रहे हैं, यानी कि वो एग्रेसिव होते हुए दिख रहे हैं। और जब आप एग्रेसिव हो रहे थे तो आपके Partner कहीं बैक सीट ले रहे थे। और मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये Relationship में होता भी है। और अब देखते हैं कि अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे कॉट का कार्ड तो मैंने पहले ही आपको रीड कर दिया है। स्टार्टिंग की बात करें तो काफ़ी एक इमेच्योर एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रह रही हैं। एंड ये कार्ड कहता है कि हो सकता है कि मैसेजेस पे ज़्यादा बातचीत हो रही है और कहीं बातचीत नेगेटिव डायरेक्शन में जा रही है। और जो भी हो कहीं फिर से कहूँगी इमेच्योर एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एक बचकाना सा एटीट्यूड आप दोनों में से किसी एक का रहता हुआ दिख रहा है। स्पेशल टू मी का कार्ड कहता है, या तो आपको ऐसा लग रहा है कि भाई जो भी हो आपके Partner आपके लिए बहुत स्पेशल हैं, या Partner को ऐसे लग रहा है कि भाई जो भी हो आप उनके लिए बहुत स्पेशल हैं। और ये एक जो मैंने अभी आपको रीड करके बताया कि किसी भी तरीके का you know या तो झूठ पकड़ा है या गलती पकड़ी है या चीटिंग पकड़ी है, इसीलिए या फिर अदरवाइज भी king king of cups reverse का कार्ड कहता है कि इमोशनली काफ़ी लो फील कर रहे हैं। प्यार है, मोहब्बत है दूसरे जन के लिए, लेकिन कहीं उस तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं या ओवर एक्सप्रेसिव हो रहे हैं। और इन your face का कार्ड कहता है कि जो भी गलती करी, फिर से रिपीट करूं, झूठ बोला या फिर you know गलती करी या चीटिंग करी, वो बिल्कुल सामने करी, मतलब छुपाया भी नहीं। इन your face का कार्ड कहता है कि बिल्कुल जैसे बोलते हैं ना कि बिंदास होके बिना किसी डर के खौफ के जो भी गलती करी वो हुई।
और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि अगेन काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, काफ़ी सेंटिमेंटल हो रहे हैं, प्यार आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए है, अट्रैक्शन है और पुराने अगर कुछ पल आप दोनों ने अच्छे बिताए हैं उनको याद कर रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पास्ट की कोई चीज़ आपको बहुत ज़्यादा याद आ रही है, बहुत ज़्यादा उस पर फोकस कर रहे हैं। तो ये था Aries आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।